आज की इस वीडियो में हम लोग कुड़ का प्रयोग सीखेंगे और जानेंगे कि कुड़ का प्रयोग हमें कब और किस प्रकार के बाक्यों में करना चाहिए कुड का प्रयोग अतीत means past के एक्षमता का बोध कराने या किसी से बिनम्र निवेदन यानि की polite request करने के लिए किया जाता है indirect speech के बाक्यों में इसका प्रयोग can के past के रूप में किया जाता है कुड का प्रयोग हम लोग polite request को भ्यक्त करने के लिए करते हैं इसके लबब past ability, capacity, power के लिए यूज करते हैं और इसके लबबब यूज करते हम as past of can और conditional sentences में हम लोग could का यूज करते हैं फॉर एक्जम्पल के लिए जैसे first sentence है could I use your laptop charger to charge my laptop यहाँ पर हम क्या है request कर रहे है polite request तो यहाँ पर हम यूज करेंगे could could I use your laptop charger to charge my laptop एक और एक्जम्पल है हमारे पास when I was young I could run two miles continuously यहाँ पर हम लोग use कर रहे है could क्योंकि यहाँ पर क्या show कर रहे है past ability मतलब जब मैं young था तब मैं इतना ज़्यादा दोर सकता था और क्या show कर रहे है इसमें power capacity को show कर रहे है इसलिए हम यहाँ पर use करेंगे could और एक्जम्पल है रोहन said he could win the race यह कैसा sentence है as past of can एक्जम्पल he could have won the race if he had prepared well मतलब इसमें क्या बोल रहे है कि वो race को जीद सकता था अगर वो अच्छे से महनत करता ठीक है तो इसमें हम यूज करेंगे could conditional sentence है कैसे he could have won the race if he had prepared well वो अगर अच्छे से त्यारी करता तो वो race को जीद सकता था चलिए अब हम देखते हैं use of could to make polite request could का प्रयोग हम किसी से बिनम्र अनुरोद निवेदन करने के लिए कर सकते हैं जैसे क्या मैं आपका laptop charger इस्तेमाल कर सकता हूं इसके कुछ और examples हम देखते हैं polite request में जो हमारे पास first example है वो है क्या हम अब जा सकते हैं कैसे बोलेंगे could we go now could we go now means क्या अब हम जा सकते हैं क्या आप मेरे bag पकड़ सकते हैं again इसमें क्या है request है could you carry my bags means क्या आप मेरे bag पकड़ सकते हैं क्या तुम मुझे अपनी कलम उधार दे सकते हो कैसे बोलेंगे could you lend me your pen means क्या तुम मुझे अपनी कलम उधार दे सकते हो again polite request वाले sentence है तो यहाँ पर हम फिर सी उस करेंगे could एक और example देखते हैं क्या मैं आपको बाद में फोन कर सकता हूं कैसे बोलेंगे could I call you later could I call you later means क्या मैं आपको बाद में फोन कर सकता हूं क्या आप मुझे एक गिलास पानी दे सकते हैं could you please give me a glass of water could you please give me a glass of water means क्या आप मुझे एक गिलास पानी दे सकते हैं अभी हमने जितने भी sentences देखे यह sentences कैसे थे polite request वाले जहां पर हम request कर रहे हैं बिनमर निवेदन कर रहे हैं तो इन sentences में हम लोग क्या use करेंगे could अब हम next sentences को देखेंगे जिसमें use of could to express power stability, power और capacity ऐसे sentences को देखेंगे जो कि है past को शो कर रहे है power को या पर capacity को पहाँ पर हम use करेंगे good good का प्रयोग अतीत अतीत बोलते है past को past की योग्यता क्षमता का बोध कराने के लिए किये जाता है जैसे जब मैं तुम्हारी उमर कर था बिना रुके चार किलोमीटर तक दोड़ सकता था यह कैसा sentence है इसमें कि आ past की बात कर रहे है कि जब मैं तुम्हारी उमर कर था मतला बहुत पहले past में तब मैं चार किलोमीटर दोड़ सकता था और क्या शो कर रहे है power and capacity कितनी capacity थी मेरे पास में इतना दोड़ सकता था तीक है इसके हम कुछ examples रिखते हैं first example है हमारे पास John प्यानो बजा सका कैसे बोलेंगे John could play the piano means John प्यानो बजा सका रोहन भाग सकता था लेकिन बे नहीं भागा क्या है भाग सकता था पहले की बात कर रहे है past की means रोहन भाग सकता था बत वो नहीं भागा जब बच्ची थी तब बेड़ों पर चर सकती थी बतलब past की बात कर रहे हैं मुसकी इतनी capacity थी कि वो पेड़ों पर चर सकती थी जब वो छोटी थी past में तो इस sentence को हम कैसे बोलेंगे she could climb trees when she was a child means जब बच्ची थी तब बेड़ों पर चर सकती थी यह जो हमने अभी जितने भी sentences देखे हैं इन sentences में यह कैसे थे past ability को express कर रहे थे और power और capacity को रहे से sentences में हम यूज करते हैं could अब next देखते हम अब next है use of could as past of can means could का प्रयोग indirect speech के बाक्यों में can के past के रूप में किये जाता है example के लिए रोहन ने कहा कि वह race जीत सकता है कैसे इसमें two sentences आ रहे हैं रोहन ने कहा एक तूँ यह आगया first second कि वह race जीत सकता है जब बाक्य के first clause में past होता है और second clause में can की जगा हम क्या use करेंगे फिर could का use करेंगे for example के लिए जैसे रोही said that he could swim इसमें क्या है two clause है first clause में क्या है रोही said that मतलब रोही ने कहा क्या कहा he could swim he could swim तो second clause में हम क्या use करेंगे could यहाँ पर हम can का use बिल्कुल नहीं करेंगे इसके हम कुछ एक्जाम्पल जिखते हैं जैसे first example है हमारे पास John ने कहा कि वे चिनिवासा अच्छी से बोल सकता है कैसे बोलेंगे रोहन said that he could speak Chinese well कैसे हैं two sentences first John ने कहा John said that क्या बोला चिनिवासा अच्छी से बोल सकता है he could speak Chinese well ऐसे sentences में हम लोग could use करेंगे can use नहीं करेंगे रोही ने कहा कि वे अच्छी तरह से चिनिवासा नहीं बोल सकती है कैसे बोलेंगे रोही said that he could not speak Chinese well मतलब रोही ने कहा कि वे अच्छी तरह से चिनिवासा नहीं बोल सकती है डॉक्टर ने कहा कि वे बत सकता है two sentences है डॉक्टर ने कहा डॉक्टर सेट और कि वे बत सकता है that he could survive the doctor said that he could survive means डॉक्टर ने कहा कि वे बत सकता है मेरी दोस्त ने कहा कि वे अगले महीने एक कार खरीज सकता है मेरे दोस्त ने कहा कि वे अगले महीने एक कार खरीज सकता है again two clause तो इसमें हम you could का use करेंगे कैसे बोलेंगे My friend said he could buy a car next month My friend said he could buy a car next month Means मेरे दोस्त ने कहा कि वे अगले महिने एक कार खरीच सकता है Next है मारे पास Use of could in conditional sentences जहाँ पर भी conditions है उन sentences में भी हम लोग क्या use करेंगे Could जैसे conditional vacuum में काल्पनिक जैसे hypothetical situation को व्यक्त करने के लिए Could का प्रयों किये जाता है Example के लिए जैसे हमने अभी पहले भी बात कर रही थी बहरेस जीत सकता था यदि उसने अच्छी तरह से त्यारी की होती conditional sentence है ठीक है Example दिखते हैं इसके हम कुछ First example है अगर मेरे पास एक कार होती तो मैं उसके जनम दिन की पार्टी में जा पाता कैसा sentence है conditional अगर कार होती तो मैं उसके जनम दिन में जा पाता Again हम यहाँ पर क्या यूज करेंगे Could कैसे बोलेंगे If I had a car I could go to her birthday party If I had a car I could go to her birthday party Means अगर मेरे पास एक कार होती तो मैं उसके जनम दिन की पार्टी में जा पाता मैं शिमला में होता तो मैं बरवारी देख पाता Again conditional Hood का use करेंगे कैसे If I were in Shimla I could see snow falling If I were in Shimla I could see snow falling Means मैं Shimla में होता तो मैं बरवारी देख पाता अगर सचिन नहीं खेले होते तो भारत मैं चार सकता था कैसे बोलेंगे If सचिन had not played India could have lost the game If सचिन had not played India could have lost the game Means अगर सचिन नहीं खेले होते तो भारत मैं चार सकता था मैं अब तक अंग्रेजी सीख सकता था अगर मैंने अंग्रेजी क्लास जोइन की होती conditional sentence कि अगर मैंने क्लास जोइन की होती अभी तक हमने जो डिफ्रेंट फॉर कंडिशन्स थी उनके साथ कैसे कुढ यूज करने वो एक्जम्पल्स देगे अगर मैंने अंग्रेजी क्लास जोइन की होती अभी तक हमने जो डिफ्रेंट फॉर कंडिशन्स थी उनके साथ कैसे कुढ यूज करने वो एक्जम्पल्स देगे अब हम अगेन कुछ 20 एक्जम्पल्स देखते हैं कैसे कुढ यूज करेंगे फरस्ट एक्जम्पल है इसका हमारे पास क्या आप मेरे लिए टैक्सी बुला सकते हैं क्या है इसमें पॉलाइट रिक्वेस्ट तो यहां पर यूज करेंगे हम कुढ क्या तुम कल आकर मुझसे मिल सकते हो क्या तुम कल आकर मुझसे मिल सकते हो अगेर प्लाइट रिक्वेस्टेस में ऐसा करने पर आपको गिरफतार किये जा सकता है You could get arrested for doing that You could get arrested for doing that Means ऐसा करने पर आपको गिरफतार किये जा सकता है सननाटे में हम घड़ी की टिक टिक सुन सकते हैं In the silence, we could hear the clock ticking In the silence, we could hear the clock ticking Means सननाटे में हम घड़ी की टिक टिक सुन सकते हैं मैं इतना थक्या हूँ की एक हपते तक सौ सकता हूँ I am so tired, I could sleep for a week Means मैं इतना थक्या हूँ की एक हपते तक सौ सकता हूँ मैं बिमार थे, इसलिए नहीं आ सके He was ill, therefore could not come His baby मार थे, इसलिए नहीं आ सके युद अभी एक और साल तक सकता है The bar could run on for another year yet Means युद अभी और एक साल तक सकता है काश में आपकी मदद कर पाता, लेकिन मैं नहीं कर सकता I wish I could help you what I can't Means काश में आपकी मदद कर पाता, लेकिन मैं नहीं कर सकता क्या आप चीनी पास कर सकते हैं क्रिपया Could you pass the sugar please? Could you pass the sugar please? Means क्या आप चीनी पास कर सकते हैं क्रिपया ये सारे sentence सीखने के बाद एक question आपके लिए भी है आपको ये बताना है कि मैं अपनी seed से पूरा मैदान देख सकता था इस sentence को English में कैसे बोलेंगे? इसका answer आप comment box में comment करके जरूर बताना मैं उस यात्रा को आँखे बंद करके देख सकता था I could do that journey with my eyes shut I could do that journey with my eyes shut means मैं उस यात्रा को आँखे बंद करके देख सकता था क्या आप किड की कॉल कर मुझे उपक्रिट कर सकते हैं? क्या मुझे इसकी receipt मिल सकती है? क्या मुझे इसकी receipt मिल सकती है? मैं जितनी जल्दी हो सके सीडियों से नीचे भागा I ran down the stairs as far as I could I ran down the stairs as far as I could means मैं जितनी जल्दी हो सके सीडियों से नीचे भागा क्या आप मुझे रात के लिए विश्तर दे सकते हैं? क्या आप उसे रभिबार को लंच के बारे में याद दिला सकते हैं? क्या आप उसे रभिबार को लंच के बारे में याद दिला सकते हैं? तुम इतने मुर्ख कैसे हो सकते थे कि उसके प्यार में पढ़ गए? How could you have been so foolish as to fall in love with her? means तुम इतने मुर्ख कैसे हो सकते थे कि उसके प्यार में पढ़ गए? क्या आप क्रिपया अंतिंग बिन्दुस पस्ट कर सकते हैं? Could you clarify the last point please? Could you clarify the last point please? means क्या आप क्रिपया अंतिंग बिन्दुस पस्ट कर सकते हैं? उसने जिजा कर मुझ से पूछा कि क्या बह मेरे पास बैठ सकती है? She hesitated and asked me if he could sit near me? means उसने जिजा कर मुझ से पूछा कि क्या बह मेरे पास बैठ सकती है? मैंने अपने पिता से पूछा कि क्या मैं बाहर जा सकता हूँ? I asked my father if I could go out I asked my father if I could go out means मैंने अपने पिता से पूछा कि क्या मैं बाहर जा सकता हूँ? आज कि इस वीडियो में हमने कुट का प्रियोग सीखा और जाना कि कुट का प्रियोग हमें कब और किस प्रकार के बाक्यों के लिए करना चाहिए? अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं